हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आर्किटेक्ट मनदीप चौधरी और आप देख रहे हैं हाउस डॉक्टर चैनल को। तो दोस्तों आज का हाउस प्लान हमने मिस्टर अमन जी के लिए डिज़ाइन किया है। जो इनका फ्लोर प्लान है वो इन्होंने कहीं और से बनवाया था, लेकिन जो इसका एलिवेशन और वॉक थ्रू है वो हमने डिज़ाइन किया है, जो कि आप इस वीडियो में अच्छी तरह से आप इसका एलिवेशन भी देख लीजिएगा और जो इसके अंदर का व्यू है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों आज का प्लॉट चालीस बाई तीस फीट का है और आपको ये हाउस नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर देखने को मिल जाएगा। और अगर आपको इस हाउस की ज़्यादा डिटेल्स चाहिए तो वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आइए दोस्तों हम लोग बिना किसी देरी के इस वीडियो की ओर आगे बढ़ते हैं। और क्या तो दोस्तों इसके बाद हाउस के फ्रंट एलिवेशन की बात कर लेते हैं। आप हाउस का फ्रंट एलिवेशन देख सकते हैं, आपको यहाँ पर फ्रंट एलिवेशन काफ़ी शानदार देखने को मिल जाता है। और इसके बाद आप इसका बाउंड्री वॉल का डिज़ाइन देख सकते हैं। और दोस्तों इससे आगे बढ़े तो आप हाउस के ऑफसेट देख सकते हैं। आपको हाउस के चारों तरफ ऑफसेट देखने को मिल जाएंगे, जो कि अच्छी वेंटिलेशन के लिए है। इसी के साथ आपको यहाँ पर एक छोटा सा पॉकेट गार्डन भी देखने को मिल जाएगा। इससे आगे बढ़ते हैं तो आगे दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर हाउस का पार्किंग एरिया देखने को मिल जाएगा। और जो इन एरियाज़ की डायमेंशन है वो आपको नीचे यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी कि इनके क्या साइजेस हैं। और दोस्तों जो यहाँ पर स्टेयर्स हैं वो आपको आउटसाइड में देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि ये हाउस आपका रेंटिंग पर्पज़ के हिसाब से डिज़ाइन हुआ है। तो इसके बाद दोस्तों हम एंट्रेंस लेते हैं हाउस के लिविंग एरिया में। लिविंग एरिया आप देख सकते हैं। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर इंटीरियर की बात कर लेते हैं। दोस्तों इंटीरियर आपको ग्राउंड से ज़्यादा फर्स्ट फ्लोर पर ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाएगा। तो इसके बाद दोस्तों जो हाउस का डाइनिंग एरिया है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आइए चलिए इसके बाद हम हाउस के फर्स्ट बेडरूम की तरफ चलते हैं। इसका साइज़ ग्यारह फीट दो इंच बाई ग्यारह फीट का है। आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर बैक वॉल पर स्टूको देखने को मिल जाएगा और सामने एक अच्छे साइज़ की आपको यहाँ पर वार्डरोब देखने को मिल जाएगी। और इसी के साथ आपको यहाँ पर एक डोर देखने को मिल जाता है जो कि आपका आउटसाइड में जाता है।
तो आइए चलिए दोस्तों, इसके बाद हम हाउस के कॉमन टॉयलेट की तरफ चलते हैं। आप देख सकते हैं और इस कॉमन टॉयलेट का साइज़ आठ फीट छः इंच बाय चार फुट और आठ इंच का रहेगा और इसकी जो वेंटिलेशन है वो जो हाउस के ऑफसेट की साइड में होगी। तो दोस्तों इससे आगे बढ़ते हुए हम आपको हाउस के किचन एरिया की तरफ लेकर चलते हैं। आप देख सकते हैं ये है हाउस का किचन एरिया और इसका साइज़ ग्यारह फीट आठ इंच बाय आठ फीट और चार इंच का रहेगा। और इसी के साथ अगर आप आगे देखें तो आपको यहाँ पर हाउस का वॉशिंग एरिया देखने को मिल जाता है और इसका साइज़ आपका चार फीट बाय ग्यारह फीट और आठ इंच का रहेगा, जो कि एक इनफ साइज़ है आपके वॉशिंग एरिया के लिए। तो दोस्तों इससे आगे बढ़ते हुए हम हाउस के सेकंड बेडरूम की तरफ चलते हैं। आप देख सकते हैं इस बेडरूम का साइज़ बारह फीट चार इंच बाई ग्यारह फीट का रहेगा। आपको यहाँ पर बैक वॉल डिज़ाइन और सामने एक वार्डरोब देखने को मिल जाएगी। इसी के साथ आपको अटैच टॉयलेट देखने को मिल जाता है। इसका साइज़ नौ फीट बाई चार फीट और छः इंच का रहेगा। तो आइए चलिए दोस्तों, इसके बाद हम स्टेयर से होते हुए आपको हाउस के फर्स्ट फ्लोर एरिया की तरफ लेकर चलते हैं, जो कि आपके हाउस का रेजिडेंशियल एरिया रहेगा, जो कि आपके पर्सनल यूज़ के लिए हमने डिज़ाइन किया है।
तो दोस्तों इसके बाद हम ऑफिस रूम की बात कर लेते हैं। आपको यहाँ पर फर्स्ट फ्लोर पर एक ऑफिस रूम देखने को मिल जाएगा। इसका साइज़ सात फीट दो इंच बाई छः फीट का रहेगा, जो कि आपके ये पर्सनल यूज़ के लिए है। बाकी आप दोस्तों हाउस के फ्रंट में यहाँ पर बालकनी देख सकते हैं। बालकनी आपको यहाँ पर काफ़ी स्पेशियस देखने को मिल जाएगी और ये रूम के साथ भी अटैच रहेगी, जो कि हम आपको इस वीडियो में आगे दिखा देंगे। तो आइए चलिए इसके बाद हम एंट्रेंस लेते हैं हाउस के फर्स्ट फ्लोर एरिया पर। आप देख सकते हैं आप इसका इंटीरियर व्यू और जो आप इसका बैक वॉल डिज़ाइन देख सकते हैं। आपको यहाँ पर अच्छी सीलिंग देखने को मिल जाएंगी। और दोस्तों ये लिविंग एरिया है, इसका साइज़ आपका ग्यारह फीट दस इंच बाय नौ फीट और दस इंच का रहेगा। इसके बाद आपको हाउस का डाइनिंग एरिया देखने को मिल जाता है। तो आइए चलिए दोस्तों हमारे हाउस के फर्स्ट फ्लोर के फर्स्ट बेडरूम की तरफ चलते हैं। इसका साइज़ ग्यारह फीट दो इंच बाय ग्यारह फीट का रहेगा। आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर इंटीरियर डिज़ाइन काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। सामने एक वार्डरोब और आपको इस बेडरूम के साथ अटैच बालकनी देखने को मिल जाएगी विद सेफ्टी। तो दोस्तों आपको हाउस के फर्स्ट फ्लोर पर भी आपको यहाँ पर कॉमन टॉयलेट देखने को मिल जाता है। इसका साइज़ आठ फीट छः इंच बाय चार फीट और आठ इंच का रहेगा। आप देख सकते हैं वेंटिलेशन इसकी ऑफसेट एरिया की तरफ होगी।
तो दोस्तों इसके बाद आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर हाउस का किचन एरिया देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर एक ब्रेकफास्ट काउंटर भी हमने आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवा दिया है। और जो ये किचन है इसका साइज़ ग्यारह फीट आठ इंच बाय आठ फीट और चार इंच का रहेगा। और दोस्तों इस किचन की अच्छी बात यह है कि आपको सेम ग्राउंड फ्लोर की तरह ऊपर यहाँ पर वॉशिंग एरिया देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इसके बाद आगे बढ़ते हुए हम चलते हैं हाउस के सेकंड बेडरूम की तरफ। आप देख सकते हैं इस बेडरूम का साइज़ बारह फीट चार इंच बाई ग्यारह फीट का रहेगा। आपको यहाँ पर अच्छी सीलिंग, अच्छी आपको यहाँ पर वार्डरोब देखने को मिल जाती है और आपको अटैच टॉयलेट तो यहाँ पर देखने को मिल ही रहा है। और इस टॉयलेट का साइज़ नौ फीट बाई चार फीट और छः इंच का है। और दोस्तों जो आपके हाउस का सेकंड बेडरूम है आपको इस बेडरूम के साथ अटैच बालकनी भी देखने को मिल जाएगी। आप यहाँ पर बालकनी देख सकते हैं। तो आइए चलिए इसके बाद दोस्तों हमारे हाउस के फर्स्ट फ्लोर से हमारे हाउस के सेकंड फ्लोर यानी हमारे हाउस के टेरेस एरिया की तरफ चलते हैं और आपको ऊपर का जो व्यू है वो दिखाते हैं कि आपको ऊपर यहाँ पर क्या कुछ देखने को मिल जाता है। और आप यहाँ पर सीलिंग देख सकते हैं, सीलिंग आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएंगी। और दोस्तों हमने एंट्री ले ली है हमारे हाउस के टेरेस पर। आपको यहाँ पर एक शानदार गार्डन एरिया देखने को मिल जाएगा और जो हाउस का फ्रंट है आपको यहाँ पर ओपन स्पेस देखने को मिल जाता है। और दोस्तों इसके बाद आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक स्विमिंग पूल भी देखने को मिल जाएगा जो हम आपको इसमें आगे दिखाएंगे। और दोस्तों आप यहाँ पर बाकी इस टेरेस का ओवरऑल व्यू देख लीजिए। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगली बार हम आपसे मिलते हैं एक और नई अच्छी वीडियो के साथ। नमस्कार।